हेलो स्टूडेंट्स विल्कम बैक टो मैं चैनल इलेर्णिंग अकाउंट्स इन मैथ्स स्टूडेंट्स हमने लास्ट वीडियो में क्वेशन नुबर 34 का आधा क्वेशन सौल्ड किया था आज हम फुल करेंगे तो देखिए हमें सिर्फ जैनरल इंट्री आपको करके दिखान अधा था तो आज हमएं इसका जणरल इंट्री भी करेंगे लास् वीडियो में हमने क्या बनाया था रियौजू की अ थोड़ा सा नेया है यह इसमें एक बार फिर से हम यह समझेंगे इसमें लिखा हुआ है Capitals of the Partners will be in proportion to their new profit sharing ratio for this purpose current accounts will be opened Reserve वाला amount, Revaluation का profit and Goodwill वाला amount यह सारा amount जब partners receive कर लेंगे उसके बाद उनका capital जो आएगा उस capital को हमें new profit sharing ratio में calculate करके दिखाना है एंड उसके लिए हमें current account open करना है इसके यही मतलब है देखी हमने partners capital account बनाया था जिसमें हमने general reserve वाला amount distribute किया था, Revaluation का profit भी हमने distribute किया था and Goodwill वाला treatment भी हमने किया था, आप लोगों मैंने समझाया था क्या लिखा था इसमें फिर से एक बर देखेंगे, Goodwill का treatment क्या था, C's capital account debit to A to B C, gaining partner है इसलिए हमने C की entry debit में की and A, B, sacrificing partners है इसलिए इनकी entry हमने credit में की partners capital account में उनका treatment क्या होगा, A and B, receive कर रहे है compensation वाला amount इसलिए उनकी income column में हम उनकी entry करेंगे and C payment कर रहा है, इसलिए C में हम expense column वाले debit side expense होता है और credit side income होता है ना तो हमने इसलिए C के expense वाले column में entry की, यहां तक का होगे, अब देखे, अगर question में आपके लिखा हो कि partners की capital को हमें new profit sharing ratio में करना है तो उसके लिए ऐसे ही उसके entry बनती है, पहले आप normally जैसे partners capital account बनता है वैसे बना उसके बाद, उनका capital close करने के बाद, double line close करने के बाद, फिर से हम balance open करेंगे यह जो balance CD है, A and B का debit balance आया था, तो इस side हम credit balance करेंगे and C का credit था, तो हम debit balance करेंगे उसके बाद देखिए, उनके capital calculate करेंगे हम, तो A and B का income आया था, 3,45,000 and 2,20,000 बट, C का देखिए, उस time मैंने आप लोग को समझाया था, C के पास total amount था, 1,10,000 बट, C को payment करना था, 1,35,000 का, C के पास कमी हो रही थी, 25,000 की, उसके पास कमी हो रही थी, तो वो किसी और से उसने पैसा ले लिया, उस time अपनी कमी पूरी कर लिया, बट, जो उसने 25,000 किसी और से लिया, तो वो उसे वापस करेगा न, तो इसलिए C का वो negative balance हो गया था, हमें तीनों partners का capital दिखाना था, तो A and B का जितना income आया था, उतना हमने add कर लिया, C के पास तो कुछ भी नहीं बचा, जो उसका income आया था, एक लाग दस हजार, वो तो उसने दे दिया, उसके साथ-साथ उससे कर्ज भी लेना पड़ा, compensation पे करने के लिए, तो वो कर्ज वाला amount वो वापस करेगा, तो इसलिए 25,000 उसका negative balance चला गया, तो A and B का add करने के बाद, उसमें हम C का less करेंगा, तोटल आ लिए यह जो amount आता है, इसको हम debit side में लिखते हैं, ठीक, इसके entry हम debit side में करते हैं, to balance CD करके, हमने किया था, उसके बाद हम balance करेंगे, एक credit side में total amount कितना था, 3,45,000, debit side में 90,000, minus करेंगे, तो आएगा 2,55,000, तो यह जो balancing figure आया, यहां हम लिखेंगे, to is current account, क्योंकि यहां प balancing figure रही है, उसके बाद B का देखिए, 2,20,000, minus 1,80,000, यह हो गया, 40,000, 40,000 आया, B का balancing figure, यहां हम लिखेंगे, to be current account, ठीक, current account open करना है, अब C का देखिए, C का debit balance था, सिफ credit में कुछ भी नहीं था, 2,70,000, plus 25,000, यह आ रहा था, 2,95,000, तो हम नहीं आ लिखा, by C, current account यह है, balancing figure, इन तीनों partners का यह है, balancing figure, अब देखिए, यह हो गया, आपका calculation, उसके बाद हमें general entry करना है, तो general entry देखिए, हमें starting से करेंगे, Revaluation account का हमें सारे transactions के general entry करना है, तो Revaluation account से हम देखेंगे, land and building का value बढ़ा है, यहाँ पे, asset का value increase हुआ है, appreciated लिखता है, asset का value increase हुआ है, तो देखिए, बहुत ही simple तरीके से हम करेंगे general entry, Revaluation account में land and building credit side में है, तो general entry में हम debit side में लिख देंगे, land and building, Account, debit to, Revaluation, account हो गया, amount कितना लिखेंगे, जितना हमने इसमें लिखा है 60,000, उतना हम सेम यहाँ पे लिख देंगे, 60,000 और 60,000, Narrations आपको लिखने होंगे, Narration में आप कुछ भी लिख देना, means कुछ भी लिख देना मतलब ये question लिख देना, ये वाला adjustment लिख देना, land and building will be appreciated by 20%, अब देखिए, इसके बाद हम क्या करेंगे, Revaluation की Profit की Entry हम करेंगे, तो यहाँ पर Profit की Entry हमने Debit साइट में करी, तो इसमें हम Credit साइट में करेंगे, कैसे करेंगे, देखिए, पहले हम Debit में लिख देंगे, Revaluation Account, Revaluation Account, Debit to, इस Profit को हम Partners की Capital Account में ट्रांसफर करते हैं, इसलिए हम यहाँ Partners Capital Account लिखेंगे, B's Capital Account, and 2 C's Capital Account, कितना हो जाएगा, 24, 24, and 12, 24,000, 24,000, and 12,000, टोटल कितना हो जाएगा, 60,000, Revaluation Account की General Entry हो गया, यहाँ आप लोग narration लिख देंगे न, Profit on Revaluation Account, इतना ही लिख दोगे, तो आपका सही हो जाएगा narration, उसकी बाद देखिए, Partners Capital Account में से देखिए, या फिर आप डारेक्ट, Balance Sheet में से General Entry बना लिजे, Balance Sheet में General Reserve कितना शो कर रहा है, 40,000, तो जब भी भी, तो मैंने हमेशे आप लोगो बताया, अब आप लोगों बहुत असानी से समझ में आ गया होगा, कि जब Partners अपना Profit Sharing Ratio चेंज करते हैं, उस टाइम में Partner जितने मी रिजर्व सोते हैं, आपस में Distribute कर लेते हैं, तो इस Reserve का General Entry क्या हो जाएगा, कई बार हमने किया है, General Reserve Account Debit, 2 A's Capital Account, 2 B's Capital Account, and 2 C's Capital Account, अगर हम Partners Capital Account देखें, इसके According हम General Entry बनाया तो देखें, बहुत सिंपल हो जाएगा, General Reserve के Entry इतरे Credit साइड में होई है, तो General Entry में हमने Debit साइड लिख दिया, Trial Balance से Just Opposite हो जाता है General Entry, ठीक, Amount कितना हो जाएगा, 16, 16 and 8,000, 16,000, 16,000 and 8,000, Total कितना हो जाएगा, 40,000, यह हो गया, Narration आप लोग लिख लेना, General Reserve, Transfer to Partners Capital Account in Old Ratio, ठीक, इतना लिख लेना, इसके बाद देखिए, Goodwill की भी हम Entry करेंगे, Goodwill का क्या Entry होता है, यहाँ अल्रेडी हमने किया था, Same यह हो जाएगा, C is Capital Account Debit, 2 अमाउंट कितना हो जाएगा, 1,85,000, 1,05,000 and 30,000, यह हो गया, इसके बाद देखिए, यह जो Current Account हमने ओपन किया, इसका भी हमें General Entry बनाना है, तो बहुत सिंपल है इसका, पहले हम एका लिखेंगे, Is Capital Account Debit, 2 Is Current Account, Current Account Credit में क्यों जाएगा, क्योंकि इस साइट Debit में है, तो इसके Entry हम Credit में लिखेंगे, यहाँ 25,000 डेबिट बैलेंस था, तो इसके General Entry में हमने Credit में लिखा, अमाउंट कितना हो जाएगा, 255,000 डेबिट यहाँ 255,000, यहाँ पर हमने इस Capital Account क्यों लिखा, क्योंकि हम इस Partners की Capital Account से यहाँ लिखेंगे, जैसे Land and Building 2 Revaluation हमने लिखा, तो यहाँ Revaluation हमने क्यों लिखा, जिस Account से हम General Entry करते हैं, उस Account का हम नाम भी लिखते हैं, यहाँ Land and Building Credit में था, तो हमने Debit में डाल दिया, और उसके Opposite में हम क्या करते हैं, उस Account का नाम लिखते हैं, ठीक, वैसी देख लिजे, यहाँ पर Current Account का हमें General Entry बनाना था, तो यहाँ Current Balance, Debit Balance आया था, तो General Entry में हमने Credit Side किया, and Opposite में हम क्या लिखेंगे, Debit में हम क्या लिखेंगे, Account का नाम, Partners Capital Account है, तो यहाँ A Capital Account, Partner का हमने नाम लिख दिया, उसके बाद देखिए, B का करेंगे, B का भी Debit Balance आया था, 40,000, तो क्या हो जाएगा, Credit Balance हो जाएगा यह, 2, 20, Current Account, and Opposite में क्या हो जाएगा, 20, Capital, Account, Debit, Amount कितना हो जाएगा, 40,000 and 40,000, Last one, C का देखिए, C का Balancing Figure, Credit Side में आया है, General Entry में यह, Debit Side में हो जाएगा, यहां लिखेंगे, C's, Current Account, Debit, 2, C's, Capital, Account, Amount कितना हो जाएगा, 2,95,000, 2,95,000, So students, Question No. 34 का, हमने General Entry पे कम्प्लीट कर लिए, Next Video में हम Question No. 35 करेंगे, So if you like my video then please like, share and comment and do subscribe my channel. Thanks for watching.